हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि English में आपको application कैसे लिखना है। देखो, application याद तो लगभग सब स्टूडेंट को रहता है, लेकिन जो लिखने का तरीका होता है, एक लिखने का जो ढंग होता है वो नहीं पता होता है, जिसकी वजह से वो कॉपी पर application लिखते तो हैं लेकिन उनके नंबर कट जाते हैं या फिर नंबर पूरे नंबर नहीं मिलते। तो इस वीडियो में क्या करूंगा, मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको application लिखना है, क्या क्या गलतियां application लिखते टाइम नहीं करनी है, नहीं तो क्या होगा एग्जामिनर आपके नंबर काट लेगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और देखो इसमें एक application है जो कि कौन सा है मैं आपको दिखा देता हूं। देखो ये application जो कि दिया गया है, यहां पर देखो, write an application to the principal of your school requesting him to change your subject. आपको अपना सब्जेक्ट चेंज कराने के ऊपर एक application लिखना है। चलो मैं ये वाला application लिखकर बताता हूँ क्योंकि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट application है। अब देखो यहां पर मेरे सामने कॉपी भी है, सेम टू सेम, ठीक ऐसे रहेगी आपकी बोर्ड की कॉपी। और ये स्केल, तो क्या करना है, सबसे पहले स्केल से एक लाइन खींच लेनी है। ये देखो ऐसे करके एक लाइन यहाँ पर खींच लेना, काली पेन से ऐसे ये लाइन खींच दो और इसी के साथ साइड में एक और लाइन खींच देना है। इतनी लाइनें आपको खींच देनी है, इतना, ठीक, इतना I think आपको समझ में आ गया होगा। इतना करने के बाद अब क्या करना है, आपको application लिखना है। तो इस ये जिस चीज पर लिखना है अपना सब्जेक्ट चेंज करवाने के ऊपर। तो देखो आपको अब यूज करना है नीली पेन का। अब जो भी आंसर हो, जैसे देखो इसमें देखोगे तो ये क्वेश्चन है सेकंड वाला, राइटिंग सेक्शन का सेकंड नंबर है, तो ऐसे डाल दो answer number two, answer number two डालोगे क्योंकि सेकंड नंबर है, तो ऐसे डालो answer number A N S W E R, answer number दो, ठीक, आंसर नंबर सेकंड डालेंगे। इतना डालने के बाद फिर स्केल से ये नीचे अंडरलाइन कर देंगे। देखो स्केल से क्या करेंगे, नीचे ऐसे अंडरलाइन कर देंगे। तो ये देखो भाई इतना हमने कर दिया। इतना करने के बाद अब हमें इस पर लिखना है application. तो देखो क्या करना है, जैसे मैं बता रहा हूं मेरे प्यारे स्टूडेंट्स ऐसे ही आपको करना है और कुछ चीजें फालतू की चीजें नहीं देखना है। जिस टाइप से जिस तरीके से मैं बता रहा हूं सिर्फ ऐसे ही करना है। अब यहां पर क्या करना, यहां पर लिखना टू the principal, ऐसे करो टू, देखो टी ओ टू लिखो, फिर कॉमा लगाओ, यहां से लिखना है the, the principal. Principal में पी की स्पेलिंग बड़े से रखना, जैसे मैं बता रहा हूं ऐसे ही करना। ये मत सोचो कि आप पी की स्पेलिंग छोटे से लिख दोगे, क्योंकि देखो जो आपकी कॉपी चेक करेगा ना वो यही सब चीजों का मेन ध्यान देगा। ऐसे लिखो to the principal, to the principal. अब देखो Principal में ये जो ए की स्पेलिंग है ये यहां रहेगी, Principal में पी ए एल रहता है। बहुत सारे बच्चे गलती, बच्चे गलती करते हैं पी ई एल कर देते हैं या फिर पी एल ई कर देते हैं। फिर यहाँ पर लगा दो कॉमा। अब आपको अपने स्कूल का नाम लिखना है, जैसे आ, मेरे स्कूल का नाम या फिर आपको जो भी स्कूल का नाम हो। चलो यहाँ पर एक्स वाई जेड कर देते हैं, कोई भी स्कूल हो सकता है। फिर आगे आपको अपना लिखना है जो भी आपका जिला हो, कौन सा जिला है, जैसे मेरा जिला है प्रतापगढ़, तो मैं ऐसे लिख दूंगा यहाँ पे प्रतापगढ़, ठीक, प्रतापगढ़ यूपी। अब आपको जो भी जिला रहे आप अपने यहाँ पर जिला लिख देना। इतना करने के बाद फिर लेना है काली पेन। ये देखो आपके पास है काली पेन, तो काली पेन उठाना है और काली पेन से ऐसे लिख देना सब्जेक्ट, यहाँ पर सब्जेक्ट, ठीक, सब्जेक्ट लिखना। सब्जेक्ट लिख के ऐसे कर दो। अब फिर सब्जेक्ट में आगे लिखो, सब्जेक्ट का मतलब क्या हुआ कि आप किस विषय पर यहाँ पर APPLICATION लिख रहे हो। तो ये देखो APPLICATION आपको जो लिखना है वो लिखना है, कहाँ गया पेपर भाई, दूसरा पेपर था, ये देखो मेरे पास दो तीन पेपर है ना, तो वो सभी पेपरों का सॉल्यूशन मैं आपको दे रहा हूँ। ये देखो ये लिखा है, जो सब्जेक्ट है वो क्या करना है, principal of your school requesting him to change your subject, change your subject पर लिखना है। तो चलो फिर इसको नीली पेन से लिखो यहाँ पर change in subject, change in subject, subject, ठीक, इतना कर देंगे। अब इतना करने के बाद फिर लिखना है रिस्पेक्टेड सर, ऐसे ऊपर आओ, यहां पे लिखना है, चलो ऐसे यहां पे, यहां से डालना रिस्पेक्टेड सर, रिस्पेक्टेड सर, ठीक, ऐसे कर दो। फिर लगाओ कॉमा, इतना कॉमा लगाओ। अब यहां से लिखना, इसके जस्ट नीचे से लिखना शुरू करना, I wish to say that, I wish to say that, I wish to say that I offered English in, ऐसे लिखो, I offered English, I offered English in class ninth, ऐसे लिखो in class ninth, same to same ऐसे ही बिल्कुल डिट्टो उतारना है। देखो नीली पेन से लिख रहा हूं तो नीली पेन से जहां काली पेन मैं यूज करूंगा वहां आपको काली पेन का यूज करना है। फिर लिखो बट I am feeling, ये से लिखो यहां से, but I am feeling great, but I am feeling, but I am feeling great. और एक चीज ये ध्यान देना, बीच में कहीं कट पिट नहीं करना है। Great difficulty, difficulty in English, but I am feeling great difficulty in English. फिर लिखना है यहां पर फुल स्टॉप लगाना है। फिर लिखना है I can not write correct English, I can not write correct English, यहां से करो correct English, ठीक। यहां देखो English में क्या रहेगा, ई बड़े से रहेगा, English. अब उसके बाद फिर, अ, इसके बाद लिख देना है यहां से so I want to change English, ऐसे लिखो so I want to change English, so I want to change. उसके बाद क्या करना है, English चेंज करना है। और ध्यान रखना English में जब भी लिखोगे इसका आगे वाला लेटर कैपिटल रहेगा। जैसे यहाँ पे देखो English, ये so I want change English by, English को किससे चेंज करना चाहते हो, बाई। अब जो भी सब्जेक्ट से English को आप चेंज करना चाहते हैं, जैसे इकोनॉमिक्स से चेंज करना चाहते हैं तो लिख दो इकोनॉमिक्स, फिर लिखा I assure, I assure, I assure you that, I assure you that I shall complete the course, I shall complete the course, I shall complete the course of economics. अब देखो इकोनॉमिक्स को फिर यहां पर ई कैपिटल से लिखना है, इकोनॉमिक्स, ठीक। फिर लगा दें फुल स्टॉप। फिर आगे लिखना है as as taught in class ninth, as taught in class ninth, इतना लिख के फुल स्टॉप लगा दो। फिर यहां से आ जाना थोड़ा सा ऊपर, ये लाइन छोड़नी है। देखो यही सब चीजें, इसमें पूरा फॉर्मेट का ही गेम होता है, कितना बढ़िया तरीके से आप लिख पा रहे हो, सब चीजें यही का गेम रहता है, ठीक। फिर लिखो आई, उसका कॉमा वॉमा ये सब चीजें ध्यान रखना, I therefore T H E R E होता है। अब देखो यहां पर, यहां पर क्या हुआ, मुझसे जल्दबाजी में T H E R E रहना चाहिए, लेकिन इतना लिख दिया। तो अब मैं ये नहीं कहूंगा इसको ऐसे काटने लगूंगा, इसे छोड़ दूंगा ऐसे ही करके। फिर आगे लिखो दियर फोर, बस ऐसे, ठीक। लिखो रिक्वेस्ट, क्योंकि वहां काट दोगे ना एग्जामिनर को ये दिख जाएगा भैया यहाँ पे कुछ ना कुछ तो गलती है, तो ये चीज आपको नहीं करनी है। Request you to allow me to have Economics in place of English. अब इतना लिखने के बाद देखो इतना चीजें आपको नीली पेन से लिखनी है। फिर आ जाना है काली पेन देखना, ये है ब्लैक पेन, ये ब्लैक पेन से लिखा है इतना है थैंकिंग यू, ऐसे लिख दो थैंकिंग यू, ठीक, थैंकिंग यू लिख देना। थैंकिंग यू लिखने के बाद फिर इधर आ जाओ, यहां पर लिखना योर्स ऑबेडिएंटली, यहां पे ऐसे लिखो योर्स ऑबेडिएंटली, ठीक, इस तरीके से लिख देना है योर्स ऑबिडेंटली। अब जो भी नाम हो आपका, अब देखो ये एक चीज ध्यान रखना, बोर्ड एग्जाम में नाम नहीं लिखा जाता है, तो इसकी जगह पर आप क्या लिख सकते हो, एक्स वाई जेड, ऐसे एक्स वाई जेड, ठीक। उसका जैसे जो भी आपका क्लास हो, क्लास जैसे क्लास आप 10th में ही हो गए आप लोग, तो ऐसे लिख दो 10th एक्स, ठीक। बस इस तरीके से आपको ऐसे लिखना है। और देखो यहां पर आना, फिर इस साइड में यहां पर लिख देना है डेटेड या फिर डेट, जिस भी तारीख को लिख रहे हो उस तारीख को यहां पर डाल देना है। तो देखो ऐसे ही आपको लिखना है APPLICATION. और देखो इस तरीके से लिखोगे ना कोई आपका एक नंबर नहीं काट सकता, 100% की गारंटी है। अब आप सभी के देखो English का एग्जाम आ गया 2024 का, ठीक, English का एग्जाम आ गया। तो अब आपको करना क्या है English के एग्जाम में, मैं बताता हूँ। देखो English के एग्जाम में ज्यादा कुछ नहीं, अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है तो Mobile Par School चैनल पे मैं पढ़ा ही रहा हूँ। बाकी जो कोर्स था 500 रुपए वाला, उसको मैंने प्राइस कर दिया सिर्फ और सिर्फ उनचास रुपए, ओनली उनचास रुपए, 50 से भी कम है, तो उसको जाकर आप ले सकते हो। वहां पर क्या है, जितने भी मॉडल पेपर है, एमसीक्यू क्वेश्चंस है और जितने भी टाइप के क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन विद सॉल्यूशन के साथ वहां पर मैं अपलोड कर दिया हूं। तो उसको आप 2 से 4 घंटे में पूरा कोर्स खत्म कर सकते हो, तो उसको ले लेना। बाकी इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए आए हो आप लोग तो चैनल को जरूर से आप लोग सब्सक्राइब कर लेना। और बाकी पूरी तैयारी इसी चैनल Mobile Par School पर कराई जा रही है।